हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही सिंपल सा योगा लेके आई हूँ, जिसे आप बैठकर बहुत ही आराम से कर सकते हैं। और ये जो योगा है इसे बुजुर्ग लोग भी कर सकते हैं और यंग होते हैं वो भी कर सकते हैं। लेकिन जिन जिनकी उम्र पचास साल है, जिनका वजन बहुत भारी है, जो ज़्यादा एक्सरसाइज योगा नहीं कर पाते, उनके लिए बिल्कुल सिंपल सा छोटा सा योगा है। और जो बुजुर्ग हैं उन उनको तो रोज़ सुबह मॉर्निंग में इसे ज़रूर करना चाहिए, ताकि उनके जो जॉइंट पेन होते हैं, हाथ पैर में दर्द रहता है, या फिर उनको जैसे जिस चीज़ से भी प्रॉब्लम होती है उससे भी उन लोगों को अच्छा रहेगा, उनके शरीर में फिर स्फूर्ति भी आएगी। डेली मॉर्निंग में पाँच से छः मिनट आप करिए, आप और भी ज़्यादा स्वस्थ रहिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसे करना कैसे है। ये बिल्कुल सिंपल है और ये बुजुर्ग के लिए है और जिनकी वजन बहुत ज़्यादा है उनके लिए भी है कि ज़्यादा वो भारी एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो इसी से वो स्टार्ट करें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे हम इस तरीके से सीधा बैठेंगे और आपको सिंपल बैठना है। अपना अपने पैरों की जो उंगलियां होती है इसे इसे हिलाएंगे हम, और कुछ नहीं, आपको सीधा चुपचाप बैठना है। अपने पैर की उंगलियों को बस इस तरह से आपको हिलाना है, अंदर बाहर इस तरीके से आपको अपने पैर की उंगलियों को पीछे फिर आगे ऐसे करके पैर की उंगलियों को पाँच से दस बार आपको ज़रूर हिलाना है। तो मैंने इस तरह से अपने पैर की उंगलियों को हिलाया। अब आपको अपने इस पैर के तलुओं को पूरा पीछे फिर आगे, ऐसे जो सीनियर लोग होते हैं, जैसे जिनकी उम्र हो जाती है, उनके अधिकतर घुटनों में दर्द रहता है, पैर में दर्द रहता है, तो ये ये जो योगा है ये उनके लिए बहुत ही अच्छा है, बुजुर्गों के लिए, कि वो बैठे-बैठे एक जगह कर सकते हैं। इससे उनके जॉइंट पेन फिर जितनी भी प्रॉब्लम होती है छोटी-छोटी वो सब इनसे ठीक रहेगी। तो इस तरह से अपने पैरों को पूरा नीचे ले जाइएगा, फिर ऊपर की ओर आपको लाना है। तो इस तरह से आपको अपने पैरों को हिलाना है। तो पाँच दस बार आप ऐसे कर लीजिएगा आराम आराम से, धीरे धीरे से। फिर इसको इस तरह से सर्कल बनाना है, राउंड से घुमाना है, इस राउंड से फाइव बार इस तरह से आराम आराम से धीरे धीरे से। फिर इसी साइड से उल्टे साइड से आपको इस साइड से इस करना है। तो फाइव बार आप इस राउंड से कर लीजिए, फाइव बार आप इस साइड से कर लीजिए। तो बिल्कुल सिंपल है। इस तरह से आपको अपने पैरों को घुमाना है, इससे आपके पूरे पैर का एक्सरसाइज हो जाएगा। फिर जो हमारा घुटना होता है ना, उसको आपको इस तरह से उठाना है, इस तरह से करना है। तो वन टू थ्री, इस तरह से आप अपने हाथों को भी यहाँ लगा सकते हैं पैरों के पास। फोर, और अगर आप कर सकते हैं तो इस तरह से आपको करना है। One two three four five. ये आपके पैरों के लिए एक्सरसाइज है और बहुत ही अच्छा सिंपल है। आपके पैर में जो दर्द होते हैं उससे भी आपको आराम मिलेगा। तो इस तरह से फिर आपको लाना है। वन, आप यहाँ पकड़ सकते हैं सपोर्ट के लिए। Two three फोर फाइव। और एक बात बताऊं, अगर आपके घुटनों में दर्द रहता है ना, तो यहाँ पे कुछ कपड़ा या तौलिया लगा के भी आप धीरे धीरे इस तरह से जोड़ दे सकते हैं। तो आपको दोनों पैरों को साथ में one two three four five, इस तरह से हमारा पैर का कंप्लीट हुआ। उसी तरह से आपको अपने पैरों को फिर अच्छे से ला के आराम से बैठना है। मैं वृद्धासन में बैठ के नहीं बता रही हूँ क्योंकि बुजुर्ग जो होंगे वो उस तरह से नहीं बैठ पाएंगे, तो आपको इस तरह से आराम से बैठना है। उसके बाद आपको अपने हाथों की उंगलियों को इस तरह से बंद करना है, छोड़ना है, बंद करना है, खोलना है, उंगलियों को बंद करना है, खोलना है, बिल्कुल सिंपल है। उसके बाद अपने हाथों की कलाइयों को इस तरह राउंड राउंड आपको घुमाना है, सर्कल बनाना है, फाइव बार इस साइड से, फाइव बार इस साइड से। तो इस तरह से आप एक बार से घुमा के फिर दूसरे साइड से आपके हाथों की उंगलियों को इस तरह से अपने हाथों को घुमाना है। बस ये तो बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। फिर अपने हाथों को इस तरह सीधा करना है, सीधा तो आप कर ही सकते हैं बिल्कुल। इससे आपको पूरा शरीर का लचीलापन आएगा, जो अकड़न सा आ जाता है ना शरीर में, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये बुजुर्गों के लिए बहुत ही अच्छा Yoga है, या फिर जो उनका वज़न बहुत ज़्यादा है, जो ज़्यादा चल फिर नहीं सकते, ज़्यादा भारी एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं, तो भी इसे बैठ के बहुत सिंपल तरीके से एक ही जगह पे कर सकते हैं अपने घर पर। तो इस तरह से पहले आपको आगे से करना है फाइव बार, उसके बाद आपको साइड से फाइव बार करना है। जैसे one two three four five. ये आपके हाथों की हो गई एक्सरसाइज, पैरों की हो गई। अभी बिल्कुल सिंपल तरीके से अब आपको अपने कंधों को इस तरह से one two three four five, फिर दूसरे साइड से भी आपको सर्कल जैसा one two three four five, बस इस तरह से आपको करना है। उसके बाद अपने हाथों को आपको बिल्कुल, आप ज़्यादा कुछ नहीं, इस तरह ऊपर तो ले ही जा सकते हैं, ऐसे जितना जा सकते हैं, आपका इतना उठता है इतना ले जाइए, इतना जाता है इतना ले जाइए। वन, बस, फिर हाथों को ऊपर कीजिए, टू, फिर ऊपर कीजिए, थ्री फोर फाइव, बस इस तरह से आपको करना है। अब आपको क्या करना है, अपने हाथों को ऐसे लेना है, ऐसे घूमिए, इस, इस घुटने को पकड़िए और ये हाथ आपका पीछे जाएगा। तो यहाँ से आपको उठाना है हाथों को, वन, आगे, उसी तरह आपको दोनों साइड से करना है, one two three फोर, फाइव। तो आपको फाइव बार आप करिए, टेन बार, फाइव बार करिए, आप टेन बार करिए, फिफ्टीन बार, आपको जितना हो सके आप करिए। इससे आपके हाथ पैर सब खुलेंगे। बस इतना ही इतना करना है, कुछ भी नहीं, एकदम इजी है। इस हाथ को इस पैर पे लाना है आपको, इस हाथ को इस पैर पे लाना है। और आज मैं प्राणायाम नहीं बता रही हूँ, योगा बता रही हूँ। प्राणायाम मैं बुजुर्गों के लिए बताऊंगी कि बैठ कर किस तरह से वो अपनी सांस की क्रिया करके अंदर से भी अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। ये अंदर बाहर दोनों से आप स्वस्थ रहिएगा। तो बैठ के बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको करना है। उसके बाद आपको करना है इस तरीके से एक पैर को फैलाना है, दूसरे को आपको मोड़ना है। और जितना मोड़ सकते हैं, आपको इतना आता है तो इतना ही, ज़रूरी नहीं कि आपको पूरा यहाँ टच होना चाहिए। तो जितना आपका पैर मुड़ जाए आप कोशिश कीजिए कि मुड़ मुड़ जाए। फिर अपने हाथों को आपको ऊपर ले जाना है इस तरह से। आप जितना झुक सकते हैं, इतना तो इतना, इतना तो इतना, ऐसे कोशिश कीजिए पैर की उंगलियों को पकड़ने, ज़्यादा झुकने नहीं बता रही हूँ, बस पैर की उंगलियों को पकड़ के, या इससे आपका पूरा बॉडी स्ट्रेच होगा, बॉडी में लचीलापन भी आएगा। फिर एक तरह उसी इसको भी इसी तरीके से पकड़ के पैरों को, पैर की उंगलियों को पकड़ना है बस, और कुछ नहीं। उसके बाद आप लेट कर एक योगा कर सकते हैं जो आपके पेट के लिए भी अच्छा रहेगा। आपको इस तरह से सीधा लेटना है पहले, और आप अपने घर पे भी आराम से लेट सकते हैं। अपने पैरों को कोशिश कीजिए इस तरह से इस पैर के ऊपर लाने का, बस इस तरह तो आप कर ही सकते हैं ना, बिल्कुल अपने पैरों के ऊपर और कुछ नहीं। इस तरह से टानने का थोड़ा कोशिश कीजिए, इस तरह से एक पैर के ऊपर एक रख के एकदम धीरे धीरे आराम आराम से, इससे आपका पूरा बॉडी का एक्सरसाइज हो जाएगा। फिर इस पैर को भी इस पैर के ऊपर लाना है आपको, बिल्कुल सिंपल रखना है। फिर इसको इस तरीके से आपको करना है, फिर इसे सीधा हो जाना है। ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अपने पैर हाथों से अपने पैरों को तो पकड़ ही सकते हैं इस तरह से, आपको उठना नहीं है क्योंकि जिनकी उम्र होती है ज़्यादा वो उठ नहीं सकते हैं। तो आप इस तरह से हाथों को करके तो रख सकते हैं, इससे आपके पेट पे असर अच्छा होगा, आपका पेट भी साफ होगा। तो इस तरह से आपको थोड़ी देर रखना है, फिर अपने हाथों को बिल्कुल सिंपल हो जाना है सीधा। फिर आपको आराम करना और आराम आराम से करना है। हाथों को पीछे ले जाना है, इस तरह से पीछे की ओर घूमना है। इससे जो आपके साइड में कमर में दर्द रहता है ना पैर हाथ पे, उससे आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो इस तरह से आपको झुक के कुछ देर रुकना है, ज़्यादा स्पीड नहीं करना, आराम आराम से। फिर इस साइड भी आपको इस तरह से झुकना है और आराम से रहना है। सिर को अपना इधर घुमाना है, पैर उधर जाएगा। तो इस तरह से आपको दोनों साइड से आराम आराम से करना है।
तो इतना सिंपल सा है और कुछ भी नहीं है, बिल्कुल आराम है, इजी है। और अगर आप इससे भी ज़्यादा कुछ कर सकते हैं तो अपने पैरों को थोड़ा अलग करिए, फिर इस तरह से भी आपको करना है, इस तरह से यहाँ लाना है, फिर इस तरह से अपने जो घुटना होता है एड़ी में टच होगा, आप फिर इस साइड घूमेगा, इसी तरह से दोनों साइड से तलवों में आपका एड़ी घूमेगा, आपका सिर दूसरे साइड रहेगा इस तरह से। फिर आपको एकदम आराम से सीधा हो जाना है, बिल्कुल सिंपल है, एकदम सीधा। और आप लेट कर इस तरह से कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। और जो लोग उठ सकते हैं, जिनकी अच्छी है, जैसे मैं बता रही हूँ बुजुर्गों के लिए, तो वो ज़्यादा उठकर भारी एक्सरसाइज नहीं कर सकते, वो सिंपल पूरा अपना बॉडी का एक्सरसाइज कर सकते हैं। लेकिन जो लोग उठ सकते हैं वो इस तरह से उठ सके, थोड़ी थोड़ी फिर इस तरह से उठे ऊपर की ओर। इससे जो उठ जाएंगे धीरे धीरे तो उनके यहाँ जो पेट पे बहुत ज़्यादा फैट हो जाता है, बुजुर्गों के भी हो जाते हैं, वो उससे। तो दोस्तों ये मैंने बहुत ही छोटी सी और सिंपल सा एक्सरसाइज बताया जो हर उम्र के लोग कर सकते हैं। खासकर ये बुजुर्गों के लिए योगा था कि वो बैठकर रोज़ मॉर्निंग में 10 मिनट 5 मिनट अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं और इस तरह से सिंपल से योगा करके अपनी पूरे बॉडी का एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा ताकि मैं जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ आप लोगों को मिल सके। तो आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Okay, bye, thank you.